सभी दोस्तों को नमस्कार। मैं Sube singh हरियाणा भिवानी से आपका अभिनंदन है, सभी को स्वागत है सभी का। दोस्तों, आज हम जो बरसात के टाइम में ज़्यादातर जितने भी हमारे फ्रूट प्लांट है, जैसे ग्रेप है या पीच है, पियर है, तो उसमें जो ज़्यादातर बीमारियां लगती है उस पर चर्चा करेंगे। तो बरसात के सीज़न में जो ग्रेप के पत्ते ऐसे हो जाते हैं, जो आप देख रहे हैं, ये नीचे से ऐसे हो जाते हैं। तो और दो दूसरे प्लांट है, जैसे एप्पल के या पियर के है, पीच के है, तो बहुत से पत्ते ऊपर से सूखने शुरू होते हैं। ऊपर से सूखते हुए पत्ते सूखते हैं, फिर प्लांट पूरा यो सूख जाता है, नीचे की तरफ आता है। तो ये जो बीमारी होती है उसकी रोकथाम के लिए हम ज़्यादातर फंगिसाइड का ही स्प्रे करते हैं। तो फंगिसाइड में या तो आप कॉपर ऑक्सीक्लोराइड या फिर रिडोमिल गोल्ड का भी स्प्रे कर सकते हैं, उनकी मात्रा अलग-अलग होती है। और हम ज़्यादातर जो स्प्रे करते हैं कॉपर सल्फेट और चूना करते हैं। यानी कॉपर सल्फेट और चूना जो होता है पॉइंट फाइव प्रतिशत का घोल बनाते हैं हम। हमें पहला जो स्प्रे करेंगे पॉइंट फाइव प्रतिशत कम मात्रा लेनी है, यानी कि एक लीटर पानी में इसकी दो ग्राम से ज़्यादा ज़्यादा तीन ग्राम हो, इससे ज़्यादा मात्रा नहीं लेनी है। अगर उससे कंट्रोल नहीं होता है फिर उसकी मात्रा हम ज़्यादा बढ़ाएंगे, फिर हम पॉइंट फाइव प्रतिशत पर का कर सकते हैं। तो हमें कम मात्रा से स्टार्ट करना है। ये जैसे कॉपर सल्फेट है तो ऐसे क्रिस्टल में आता है, इसको फोड़ लेंगे। फोड़ने के बाद इसको गर्म पानी में डाल लेंगे। गर्म पानी में डालने के बाद ये पानी में घुल जाएगा। फिर इसको दो चार घंटे रख देंगे और फिर इसको ये तैयार हो जाएगा। ये चूना है, इसको भी हम पानी में डाल लेंगे तो ये भी करीब पाँच सात घंटे पानी में रहना चाहिए ताकि ठंडा हो जाए, क्योंकि पानी में डालते ही ये गर्म होता है, तो कुछ ठंडे होने के बाद ही यूज़ करना है। इसके बाद इन दोनों को हम यूज करेंगे। तो इनको अलग-अलग बर्तन लेने हैं आपने, या तो प्लास्टिक का लेना है या कोई कांच का लेना है। इसमें प्लास्टिक में ही आपने कॉपर सल्फेट मिलाना है और प्लास्टिक के डिब्बे में ही चूना मिलाना है। इन दोनों को अलग-अलग मिलाने के बाद फिर दोनों को इकट्ठा करना है। इकट्ठा करने के बाद इसका कलर है ये ऐसे ही हो जाएगा ये। और फिर इसको छान के हम कपड़े से फिर टंकी में यूज करेंगे। तो ऐसे हमें ये जो कॉपर सल्फेट है का यूज कर सकते हैं और बरसात में जितनी बीमारी आई इससे बच सकते हैं, क्योंकि इसका मल्टीपर्पज़ यूज़ किया जाता है और काफ़ी समय से इसका हम यूज़ कर रहे हैं। तो आप बेखटके यूज़ कर सकते हैं। बस इसकी मात्रा का ध्यान रखना है। इसकी मात्रा को आपने नाप तोल के लेना है। अगर ज़्यादा मात्रा लेंगे तो प्लांट पर ये सूख जाएगा। प्लांट पर क्या है कि इसके पत्ते सूख जाएंगे और इसको प्लांट को फिर बढ़ने में आगे दिक्कत आएगी। इसलिए इसकी मात्रा का ध्यान रखना है। आपने जो मात्रा बताई गई है वही रखनी है। यानी कि अगर आप बीस लीटर पानी लेते हैं तो बीस लीटर पानी में आपने ज़्यादा से ज़्यादा ये चालीस ग्राम लेना है, चालीस पैंतालीस ग्राम कॉपर सल्फेट, इतनी ही चूना और फिर इन दोनों को मिला के यूज़ करना है। तो दोस्तों ये एक जानकारी थी, बरसात में इसका ज़रूर स्प्रे करें, एक दो स्प्रे, ताकि बरसात में जो बीमारियां है फसल में ना आए। सभी दोस्तों को नमस्कार।